हम नेस्ट कुषिन देखते हैं देखते हैं इस चॉपटाने देख लेता हूँ यह आपका 16 हो या फिर 17 होगा तो इसको 16 कर देता हूं एक वाले कुषिन में आपका पुछा हुआ है कि what is the power loss या फिर जो power dissipated by the 5V source 5V source यहाँ पर जो power कितनाפר कितना कंजूम कर रहा है या फिर पावर कितनाnosis Score या तो यह power दे रहा ओगा या फिर power consume कर रहा होगा वही यहाँ पर पूचा कि उसकी value कितनी है ठीक है न तो power consumption या पिर जो power deliver इबर वो अभी मैं आपको बताऊंगा, first of all तो मुझे यहाँ पर यह निकलना पड़ेगा, what is the current flowing across the 5V source, जब वहाँ पर मैं current मैं वहाँ पर निकालूंगा, तो P is equal to V into I से मैं वहाँ पर जो power की value को find out कर सकता हूँ, ठीक है, तो first of all I have to find out the value of the current which is flowing across the 5V source, ठीक है, बात clear है, यहाँ पर मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर यूज करूँगा, mass analysis, ठीक है, mass से मैं इसको करके दिखाता हूँ, जान से देखीगा, ठीक है, clear रहेगा, आपको मज़ा भी आएगा, ठीक है, मैं माल लिजे, first mass इसको माल लेता हूँ, second mass मैं इसको माल ले रहा यहाँ पर I1, I2 और I3 मैं इसको माल ले ठीक है, ठीक है, अच्छा, एक बात मुझको यह बताइए, कि आप यहाँ पर यहाँ पर यह देख रहे हूँ, कि I1 और I2 मिल करके इस वाली branch में flow होंगे, इसका मतलब क्या मैं यहाँ पर यह बात बोच सकता हूँ, कि I1 प्लस I2 इ फिर मैंस में घूमना पड़ेगा, तो अगर मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, तो I1 इंटू 1 का हो जाए, कोई दिक्कत नहीं है, जब मैं इस इधर आऊंगा, तो यहाँ पर current source आ रहा है, तो current source के cross आपको voltage क्या पता है, नहीं पता है, यहाँ पर आप voltage drop, क्योंकि यहा सकते हैं, तो ध्यान दिजेगा, एक बात यह भी समझेगा, कि current source के cross voltage drop कभी भी आप find out नहीं कर सकते हैं, इस question से हमारा एक concept और clear हुआ, कि current source के अगर आपको voltage drop निकालना है, तो आप नहीं निकाल सकते हैं, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, मैं यह वाले loop में नहीं गुम सक सकते हैं, ठीक है, क्योंकि मैं यहाँ पर केवल लगाँगा, तो यहाँ का तो drop मैं add कर दूँगा, बट यहाँ का मुझको कोई drop नहीं मिलेगा, तो इसका मतलब मैं वहाँ पर केवल नहीं लगा सकता हूँ, ठीक है, बात एक दम clear होनी चाहिए, ठीक है, लेकिन मैं इधर व D, C, A वाले लूप में घूम रहा हूँ, ठीक है न, अब यहाँ पर समझेगा, इस चीज़ को हम clear करेंगे, तो जब मैं current के direction में जाता हूँ, तो वहाँ पर drop आपका positive आता है, अगर मैं current के उल्टे direction में move करूँगा, तो क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, वहीं यहाँ पर क्या है, यहाँ पर drop क्या है आईवन इंटिवन का drop आजएगा, तो क्या हो जाएगा, I 1 इंटिवन का drop होगा, क्योंकि आप इसी direction में move कर रहे है, तो direction में अगर आपका प्लस मानिस होगा, current जब flow हो रही हुए, तो यहाँ पर drop प्लस मानिस होगा, clear है बात आगे गए तो आप इसके पास पहुचे आपने इस वाले resistance से पूचा है कि भाई तुम्हारे अंदर जो current फ्लोर ही है वो कैसे आ रही है तो वो क्या बोलेगा कि वहाँ पर मेरे पास जो current आ रही है उपर positive आ रही है इधर से insert कर रही है तो current हमेसा जो positive में घुसकती है in case of the resistance मैंने आ हो जाएगा minus of कितना हो जाएगा i2 into 2 ठीक है आगे गए इससे पूछे तो यह क्या बोला है कि सर अब तो मेरे अंदर दो current flow हो रही है कौन कौसी एक तो आपकी i2 flow हो रही है और उधर से आपकी i3 भी आ रही है बात clear है लेकिन जो आपका direction है वो आपका opposite है बहुत यहां इसमें घुस रहे होंगे तो इसका मतलब क्या होगा दोनों का direction अगर जो है सेम है तो क्या हो जाएगा i2 प्लस i3 हो जाएगा but you are moving in opposite to the direction of the current तो क्या हो जाएगा negative आ जाएगा तो कितना होगा minus of i2 प्लस i3 into 1 ठीक है आगे गए तो आपने पूछा कि यहां पर जो 1 ohm का है आपने इससे पूछा कि भई तुम बताओ कि तुमारे अंदर आपका drop कितना हो रहा है तो वो क्या बोले कि मेरे अंदर भी 2 current आपकी जो flow हो रही है एक तो यह flow हो रही है एक उधर से यह flow आ रही है तो इसका मतलब जो इधर वाला होगा उसको तो हम जो positive लेंगे लेकिन उ खौत ही clear होना चाहिए सब चीज़े फ्लीज जहां समझेगा तो कितना हो जगा I1-I3 ठीक है इंटू 1 ठीक है यहाँ पर भी मैंने जो 1 से multiply कर दिया तो अब इसका मतलब क्या है यहाँ पर आप आप देख सकते हैं कि हमारे पास यह हो गया है that will be equal to यहाँ पर 1 से multiply करने 1- of I3 will be equal to 0 सही है ठीक है कितना हो गया I1 पस I1 कितना हो गया 2 times of I1 minus of 2 times of I2 minus of I2 that is equal to 3 times of I2 कितना हो जाएगा ध्यान दिजेगा यहाँ पर कितना हो जाएगा 3 times of I2 2 times of I1 हो गया और minus of 3 times of I2 हो गया minus of 2 times of I3 is equal to 0 this is called as the first equation, ठीक है, बहुत है simple बन गया, कोई दिक्कत नहीं है, इसके बाद दखेगा, मैं इसके बाद ये वाले लूप में जो मूफ करूँगा, ठीक है, इस वाले लूप में मूफ करूँगा, ठीक है, तो एक तो लूप मेरा ये वाला हो गया, next मैं A, C, A वाले मूफ कर रहा हूँ A, C, A, ठीक है, देखेगा जहां से, तो मैं यहां, यहां से स्टार्ट कर रहा हूँ, तो थ्री वाले में कितनी करेंट फ्लोऊर ही, I3 की करेंट फ्लोऊर ही, ये तो कितना हो गया, ठीक है, आगे गया, वन वाले से पूच़ए, तो वन वाला क्या बोले है, कि मेरे अ करेंट फ्लोर ही लेकिन आप किसकी डर्श में मूव कर रहे हैं और प्रियोर्टी किसकी होगी आई-3 की होगी वह बात तो सही है लेकिन आई-1 इस इन अपोजिंग नेचर अगर अपोज कर रहा है तो वह नेगेटिव में हो जाएगा मतलब क्या हो जाएगा आप लिखेंगे कितना रिखेंगे i3 minus of i1 into 1 बात क्लियर है आगे गए आपने पूछा किससे इससे बन वाले से यह क्या बोलो है कि मेरे अंदर दो करेंट फ्लो हो रही है लेकिन दोनों का डारेक्शन आपका जो है सेम है मतलब दोनों आपस में सपोर्ट कर देंगे तो i3 plus i2 into 1 equal to 0 बात क्ल i3 plus i2 equal to 0 ठीक है clear है तो यहां से 3 i3 plus i3 plus i3 plus i3 कितना हो कि 3 plus 3 plus 1 4 plus 1 5 minus i1 plus 5 times of i3 और plus i2 ठीक है अच्छा इसमें आप जब move कर रहे थे तो यहां पर आपके पास voltage source भी था minus 5 volt का तो वो आप यहां पर भूल गया है basically देखेगा इस चीज़ को तो यहां पर voltage source भी आएगा ठीक है ना तो यहां पर कितना जगा देखेगा 3 i3 हो गया और यहां पर जो है 1 into i3 minus of i1 हो गया आगे गया तो 1 into i2 plus i3 हो गया और यहां पर गया तो आप negative insert करें तो कितना हो जगा minus 5 minus 5 is equal to 0 तो that will be equal to 5 हो जगा that will be equal to 5 हो जगा यह आपका equation क्या हो गया this is equation number of third first आपने equation यह लिखा था i1 plus i2 is equal to 10 second आपने यह वाला equation लिखा और third आपने यह वाला equation लिखा तो आप मुझको यह बताई कि आपके पास कितने number of unknown है और कितने number of known है तो आप क्या बोलें कि sir हमारे पास यहां पर 3 unknown है और यहां पर number of equations कितनी है तो तीन है तो तीन अगर आपका variables है और तीन equations है तो क्या आप यहां पर i1, i2 और i3 की value को find out नहीं कर सकते हैं बहुत ही easily कर सकते हैं तो अब आप इसको जो है solve करेगा और यहां पर i1, i2 और i3 की value को जो है निकालेगा i1 is equal to आपका आ रहा है ध्यान दीजिएगा मैं यहां पर लिख देता हूं और आप जो solve कर लिजिएगा तो i1 is equal to आपका 20 by 3 आ ठीक है i2 is equal to आपको कितना मिल रहा है i2 is equal to 10 by 3 मिल रहा है ठीक है ना i2 is equal to 10 by 3 आप यहां पर देख से थे कि i1 i2 को मैं जो एड करूंगो तो 30 by 3 आ जागा that is equal to 10 अंपर आ जागा तो that is also right answer है और third आपके पास क्या है i3 है i3 will be equal to कितना रहा है minus 5 by 3 आ रहा है i3 is equal to minus 5 by 3 आ ठीक है अब यह बात समझेगा कि आगर आपको यहां पर basically क्या पूछा था कि power consumption या फिर जो है power delivered by the 5 volt source तो यहां पर क्या आ रहा है i3 is equal to minus 5 by 3 आ रहा है हो सकता है अब positive या फिर negative आप यहां चेक कर लेजेगा अगर आपका जो minus 5 by 3 आ रहा है मतलब आपका direction of the current आपकी जो है ऐसी नहीं होगी in that case आपकी direction of the current जो होगी वो आपकी कुछ इस तरह से हो रही होगी ठीक है ना जहां समझेगा उस वाले case में अगर मैंने पहले ऐसे माना था कि ऐसे गूम रहा है तो ऐसे आपका जो positive था मैंने आपको बताया था कि अगर आपकी जो battery में positive current enter कर रही है तो आपका power को consume कर रही बैटरी चार्ज हो रही है अगर वो current को positive से current बाहर निकल ले मतलब वो आपकी power को deliver कर रही है ठीक है इसका मतलब क्या है यहाँ पर power consumption या फिर power delivery में एक बड़ जो clear कर देता हूं तो इस आपका power आजाएगा ठीक है अभी इसका जो consumption होगा या फिर delivered होगा अभी हमने इसको चीज को यह बर clear कर लेते हैं तो ध्यान से देखेगा अगर मालीजे सपोज एड कि मैंने आपको जो है चार यहाँ पर case दे दिया चार case दे दिया first case is this second case is this third case is this और fourth case is this ठीक है यहाँ से आपको जो power consumption और power delivered भी अच्छे से clear हो जाएगा ठीक है यह मालीजे प्लस है यह माइनस है यह प्लस यह माइनस यह प्लस यह माइनस यह प्लस यह माइनस और यह प्लस ठीक है यहाँ पर voltage मालीजे 2V है और यहाँ पर मालीजे आपकी current for यह 1A की ठीक है यहाँ पर भी आपके आपके पास 2V है और यहाँ पर current आपके जो अंदर आ रही है 1A की, यहाँ पर भी आपके पास 2V है लेकिन current यहाँ से बाहर जारी 1A की, अब आप उसको यह बता है किसमे आपके पास 4 किस है 1, 2, 3, 4 तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर positive में current आपके insert करती है इसका मतलब क्या है वो as a load काम करता है अगर load काम करता है इसका मतलब क्या है वहाँ पर power consume हो रहा है या फिर power आप बोल सकते हैं कि power dissipate हो रहा है और P is equal to V into I और मैंने आपको बताया था कि जब भी आप load के बारे बात करेंगे या पर बोलेंगे power consume हो रहा in that case power will be positive power जब भी consume होगा तो वहाँ पर आप जो positive लेंगे जब भी power deliver करेंगे तो वहाँ पर power आपको negative होगा ठीक है इसका मतलब ये as a source काम करेगा या फिर sink काम करेगा दो term होते हैं source या फिर sink source का मतलब होता पावर देना sink का मतलब होता जो power consume करता है इसका मतलब ये क्या है ये आपका जो है sink है sir ठीक है बात समझेगा ये जो terminology है source और sink आपकी जो machine में भी बहुत ज़्यादा यूज होती है, थीक्रellow तो अगर यहां पर क्लिर तो वहां पर भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली ठीक है, अब इसके बाद ल Jordan यहां पर क्या है, आपकी crazy you अपकी क्रेंट आपकी करेंट जो बाहर निकलें यह आपका क्या है, इसमें पावर आपकी जो है, यहाँ पर current आपकी जो positive से बाहर निकल लिए, अगर current आपकी जो है पॉस्टिव से बाहर निकल लिए, मतलब यह क्या हो गया, source हो गया, तो source हो गया, तो power यहाँ पर क्या हो जाएगा, negative, minus 2 watt, ठीक है, कितना आगया, यहाँ आ हो जाएगा 2W, कितना हो जाएगा यह आपको क्या हो गया, this is called as the sink तो चार केस बन सकते हैं और चारो केस में आपको जो बता दिया कि यहाँ पर अगर आपकी positive में power घुस रही है positive में अगर आपकी current जो गुस रही है इसका मतलब क्या, that will work as the load या फिर उसको आप जो sink भी बोल सकते हैं ठीक है ना, तो वहाँ पर power जब भी आप लिखेंगे load या फिर sink में तो आप हमेशा जो power जो positive लिखते हैं, अगर आपके पास जो है, यहाँ पर source के बारे में अगर आप बात करते हैं power की, तो वहाँ पर हमेशा power आप जो है, negative लिखेंगे, ठीक है ना, बात समझेगा, यह convention है और इसी को आप जो use करके हमेशा आगे बढ़ेंगे तभी सही रहेगा, ठीक है ना बात clear है, ठीक है ना तो यह आपको जो समझ में आ चुका है, इसके बाद हम लोग यहाँ पर जो कुछ को करते हैं और questions को हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं तो यहाँ पर हम लोग जो देखते हैं, this is called as a question number of 18th होगा, ठीक है 18th question है, यहाँ पर आपको जो है, find out करना है क्या पूछा देखते हैं, बताता हूं मैं आपको लिखा है यहाँ पर जो है aok across आपकी कोई भी current नहीं flow रही है, ठीक है ना aok across कोई भी current नहीं flow रही है the current that is i equal to 0 आपको जो है given है i is equal to 0, ठीक है, इसका मतलब क्या है, this is just like the weight stone bridge as we know that i current is 0 in the, in this branch अगर आपका weight stone bridge बनेगा तो यहाँ पर कोई भी current आपकी जो flow नहीं होगी तो यहाँ पर current आपकी जो flow नहीं हो रही है, अच्छी बात है इसका मतलब क्या है, opposite branch का resistance का जो multiplication होगा, that will be equal इसलिए यहाँ पर जो पूछा क्या है कि what is the value of the r what is the value of the r, ठीक है तो r आप यहाँ पर निकाल सकते हैं, कितना हो जाएगा 1 into r 1 into r is equal to कितना हो जाएगा 4 into 1.5 ठीक है, तो यहाँ से आप मुझको यह बता ही what is the value of r, r will be equal to 6 उमा जाएगा, ठीक है this is the first, यह आपको जो एक जो है wheat tissue भी जागर आपको नहीं आएगा, तब भी answer आएगा कैसे आगा, देखेगा यहाँ पर आपको पता है कि i is equal to 0 है मतलब यह आपको क्या हो गया, this is open यहाँ पर कोई भी current आपको जो flow नहीं हो रही है यहाँ से कोई भी current अगर आपको i flow होगी तो that will be divided into two parts this is called as the i1 and this is called as the i2 ठीक है, आप loop में घूम जाएए मा लेजिए, अगर यह i2 जाएगा तो यहाँ पर भी आपको i2 ही मिलेगा क्योंकि यहाँ से आपकी जोग कोई भी current नहीं आ रही है ठीक है, तो इस वाले loop में मैं घूम सकता हूँ तो अगर मैं यहाँ पर जो loop में kvL लगाऊंगा तो बहुत ही easy लिख सकता हूँ अगर आप negative में insert कर रहे हैं तो फिर क्या लिखेंगे, आप यहाँ पर लिखेंगे my plus 4 times of i2 4 times of i2 plus i2 into r ठीक है, और plus 2 times of i will be equal to 0 क्योंकि इस वाले यहाँ पर अपकी current कितनी फ्लोरी, i2 फ्लोरी ठीक है और इस वाले में कितनी फ्लोरी, i2 फ्लोरी ठीक है तो मैंने उस हिजाब से equation लिख दिया तो कितना हो जाएगा, 10 will be equal to कितना हो जाएगा, 4 4 plus r हो जाएगा, 4 plus r into 4 plus r into i2 plus 2 into i, ठीक है, simple सी बात है मैंने इस वाल लूप में equation लिख दिया अगर मैं इस वाल लूप में equation लिखूंगा, तो फिर कैसे लिखूंगा ध्यान देजेगा 1 into i1, कितना हो जाएगा i1 plus 1.5 times of i1 इस वाले में और plus 2 times of i इधर minus 10 equal to 0 ठीक है, अब मैं यहाँ पर जो है, लिख सकता हूँ कि i1 will be, i1 आ गया यहाँ पर कितना जाएगा, 2.5 ठीक है, plus 2i will be equal to 10, ठीक है, यहाँ पर कितना आएगा 2i आएगा 2i ठीक है, अब यहाँ पर दखेगा आपके पास यहाँ दो equation आपने यहाँ से बना लिया, this is called as the first equation this is called as the second equation दो equations आ गई, क्या आपके पास दो unknown है, i1 i2, और i भी आपके पास यहाँ पर जो unknown है, एक बाद बताईए आप यहाँ पर जो solve कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे सर अब यहाँ पर दखेगा, second बाद दखेगा आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि i will be equal to i1 plus i2 ठीक है, तो i1 plus i2 अगर आप जो है, replace करेंगे i is equal to, तो i1 और i2 अगर आप जो है, replace करेंगे, आपके पास जो है, दो equations आएंगे, और यहाँ पर आपके पास तीन unknown हैं, कैसे दखेगा एक तो i1 i2 यहाँ पर अगर आप यहाँ पर भी करेंगे, तो i1 plus i2 में यह वाले equation बनेगी, i1 plus i2 में यह वाले equation बनेगी, लेकिन इस वाले equation आपके बस r नहीं है, और इस वाले equation में r है तो इसका मतब क्या है, basically आपके पास जो है, कितने unknown quantities हो गई, दो unknown i1 i2 और तीन unknown r भी है जाएगा, ठीक है तो unknown, unknown यहाँ पर क्या है, i1 है, i2 है and r is also unknown, तो क्या अब आपका जो है, यहाँ से answer निकल जाएगा नहीं निकल पाएगा, तो आप एक काम करिए एक loop और बना दीजे, यह देखिए यह भी आपका एक जो है loop है, ठीक है this is also a loop, यहाँ पर भी आपका 1.5 times of i1 इस वाले में आएंगे, तो फिर क्या लिखेंगे minus उल्टे, उल्टे डिरेक्शन में जा रहे हैं, तो क्या लिखेंगे minus into i2 into r आगे आएंगे, minus into 4 times of i2 will be equal to 0 अब आपके पास क्या है, तीन equations हैं, और तीन unknown है, तो आप यहाँ पर easily solve कर सकते हैं, what is the value of the r ठीक है, तो यहाँ से i1, i2 और r आप easily लिका सकते हैं, but I will not prefer this method, as we know that we have some other option also, that is called as the wheatstone which अगर आपको wheatstone which पता है, तो वहाँ पर आप उसको easily solve कर सकते हैं wheatstone which का use करके, ठीक है तो वो सबसे better है, ऐसे भी आप solve कर लेंगे, तो भी आपका answer आजाएगा ठीक है, तो I hope it is very much clear to you, इसके बाद चलते हैं next question पर ठीक है, और next question को यहाँ पर जो है देखते हैं कि यहाँ पर कैसे solve कर सकते हैं, ठीक है ना कर दो झाँ आप सकते हैं कर दो कर दो कर दो बादे हैं